हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत करता हूं मैं Engineers Genie के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। तो बच्चों, PowerGrid Corporation of India Limited ने Diploma Trainee के लिए 425 पोस्ट की वैकेंसीज निकाली हुई हैं, जिसका नोटिफिकेशन रिलीज़ कर दिया है। जैसा आप सभी लोग जानते हैं कि PowerGrid Corporation of India Limited या सिंपली PowerGrid जो है एक महारत्ना कंपनी, पब्लिक सेक्टर कंपनीज है, जो कि Ministry of Power Corporation Government of India द्वारा संचालित की जाती है। और अगर देखा जाए तो ये लार्जेस्ट ट्रांसमिशन यूटिलिटी है इन द वर्ल्ड, जो कि Diploma Trainee के पोस्ट के लिए जिन भी बच्चों ने डिप्लोमा किया हुआ है इन सिविल, इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग से, उन बच्चों के लिए Diploma Trainee के लिए ये वैकेंसी रिलीज़ की गई हैं, जिसका ऑनलाइन अगर देखा जाए सबमिशन एप्लीकेशन का वो 1 सितंबर 2023 से स्टार्ट हो रहा है और लास्ट डेट इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन का आप देख पा रहे हो ये 23 सितंबर तक है। तो बहुत ज़्यादा दिन इसमें नहीं है, आप जल्दी से जल्दी जैसे ही फॉर्म एप्लीकेशन स्टार्ट होता है आप तुरंत इस एप्लीकेशन फॉर्म को भर दीजिए बेटा। ये बहुत ही अच्छी जॉब है, स्पेशली उन डिप्लोमा होल्डर्स के लिए जो कि गवर्नमेंट सेक्टर में या पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स में जाना चाहते हैं। यहाँ पर सबसे ज़्यादा वैकेंसी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स के लिए निकली है, तो Diploma Trainee इलेक्ट्रिकल के लिए 344 वैकेंसीज निकली हैं। एंड Diploma Trainee सिविल के लिए देखा जाए तो केवल 68 वैकेंसीज हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए जैसा नॉर्मली कम वैकेंसीज आती है because students भी यहाँ पे कम ही है, तो ये 13 वैकेंसीज हैं। तो इलेक्ट्रिकल वालों के लिए एक बहुत अच्छा चांस है बेटा, इसको अच्छे से आप फॉर्म को फिल करिए और अपनी तैयारियों में लग जाइए, क्योंकि Diploma Trainee का जो भी एग्जाम होगा वो काफ़ी अच्छा एग्जाम्स होता है और इसके लिए अच्छी तैयारी आपको होनी चाहिए। तो एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी आपके लिए है ताकि आप अपने करियर को एक अच्छे जगह सेट कर सकें और एक पब्लिक सेक्टर में आप काम कर सकें। तो इससे रिलेटेड अब जितनी भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, एप्लीकेशन प्रोसेस है, सिलेक्शन प्रोसीजर है, या कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज़ हैं उसमें जनरल कैटेगरी या ईडब्ल्यूएस के लिए, उसके अलावा एससी एसटी कैटेगरी के लिए कौन-कौन सी वैकेंसीज़, कितनी वैकेंसीज़ हैं, ये सारी वैकेंसीज़ जो है वो जैसे फुल नोटिफिकेशन आएगा मैं ये सारी वैकेंसीज़ डिस्कस कर लूँगा। और अगर आपको पर्सनली जाके वहाँ देखना है तो आप W W dot PowerGrid dot in पे जाके इन सारी चीज़ों को चेक कर सकते हैं। अभी फुल नोटिफिकेशन नहीं आया है तो आप क्या कीजिए, दो डेट आप बिल्कुल नहीं भूलिएगा यार कि एप्लीकेशन फॉर्म का फिल का जो डेट है वो 1 सितंबर 2023 है, जबकि इसका last date of online application thirty twenty third of September 2023 है। तो ये दोनों चीज़ें मत भूलिए और जल्दी से जल्दी फॉर्म को फिल कर दीजिए। तो बाकी के आगे के अपडेट्स, ये सारे अपडेट्स मैं आपको देता रहूँगा। तब तक के लिए बने रहिए Engineers Genie के यूट्यूब प्लेटफॉर्म्स के पर। Thank you so much.